हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? जैसे कि आप सभी को मैंने पहले इंटीमेट कर दिया था कि मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ लेके आऊंगा आपके Biodiversity सेक्शन के ऊपर। जैसे कि आप सभी को पता है, रिसेंटली हमने आपका Biodiversity टॉपिक कंप्लीट किया, तो आज उसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट MCQ है जिसमें आपकी नॉलेज के साथ साथ आपकी स्मार्टनेस के साथ साथ आपकी कुछ स्किल्स का भी चेक किया जाएगा। अब मैं आपको पहले ही बता दूं, आपको जो हमारी ये 20 MCQs मैं आपके लिए लेके आया हूं, इसमें आपको कुछ बेसिक क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे। जैसे बेसिक क्वेश्चन हो जाता है who gave the term ecology, Biodiversity कौन कौन से टर्म से बना है, ये हो गए बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। हाँ, मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ, ये आप सभी को पता है, पता भी होना चाहिए। हमारी आपकी पीडीएफ आप देख सकते हो, पूरी 80 पेजेस की पीडीएफ बन चुकी है, ये मैंने आपको TELEGRAM पे भी प्रोवाइड कर दी हुई है, तो उधर आपको ये सब कुछ प्रोवाइडेड है। क्योंकि मेरा ये जो मोटो रहता है कि अगर मैं लेक्चर बना रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, आपको बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन दे दूंगा जो आपको पता भी है, उसमें इतना मजा नहीं है जितना मजा आपको एक्स्ट्रा नॉलेज, आपकी नॉलेज को एड ऑन करने में, ठीक है। नहीं तो और कोई मुझे सब्सक्राइबर बढ़ाने होते आपके लिए और आसान क्वेश्चन ले आता, आपके लिए जेकेपी का सब इंस्पेक्टर का कोर्स स्टार्ट कर दिया होता। अभी सिलेबस भी नहीं आया, बहुत लोगों ने कोर्स स्टार्ट कर दिया है, ऑफर्स निकाल दिए हैं कि हाँ हमारा ज्वाइन कीजिए। देखो वो उनकी बात है, तो मैं आपको ये गाइड करना चाहूँगा, आप अपने रिस्क पे ज्वाइन कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो कीजिए, तो ये आपका अपना रिस्क रहता है। क्योंकि आपको भी पता है आजकल jkssb अपना सिलेबस फ्रीक्वेंट बदलते रहते हैं, तो भाई लोगों पहले थोड़ा सा सिलेबस आने दो, उसके बाद कोर्स स्टार्ट करना भी थोड़ा सा रेलिवेंट लगता है, ठीक है। आप घबराओ मत, आपकी भी मैं क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा, लेकिन सिलेबस आने के बाद। तो जोक का पार्ट आगे बढ़ते हैं, अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है dash is an example of ex situ conservation. हमने Biodiversity कंजर्वेशन पढ़ा था, आप सभी को याद होगा। यस सर, आपने पढ़ाया था। Biodiversity conservation is one of the most important topic, मैं आपको बता दूं, आपको इसका MCQ आने के चांसेस हैं। फिर आपको मैंने बताया था Biodiversity कंजर्वेशन करने के दो मेथड है, that is your in situ and the ex situ. In situ में क्या होता है, आप उसको उसी जगह पे कंजर्व करते हो जहां उसका अपना हैबिटेट है। और इन सितु की एग्जांपल मैंने आपको आई थी नेश, आपकी नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व, ये सब थी आपकी इन सितु की। एक्स सितु हो गया, उधर से आप उसके स्पीशीज को उठा के कहीं आउटसाइड ले गए हो, जैसे कि आपके जू हो गए, बोटेनिकल गार्डन हो गए, ये सब आपके हो गए एक्स सितु कंजर्वेशन। देखो आपका रिवाइज भी कराना है साथ साथ, 20 क्वेश्चन करना टारगेट तो है, लेकिन साथ साथ रिवीजन भी हमारा टारगेट रहेगा। तो बोलता है इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो एक्स सितु कंजर्वेशन का है। पहला बोलता है नेशनल पार्क, अभी मैंने आपको बताया national park is your in situ, तो इसे मैं कैंसिल कर देता हूं।
बाद में बचता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये भी मैं कैंसिल कर देता हूं, ठीक है। सबसे पहले एलिमिनेशन मेथड से आप जाया करो, जो आपको लगता है ही नहीं उसे आप क्रॉस कर दो। अब हमारे पास बचता है sacred groves and seed bank. मैंने आपको सेक्रेड ग्रूव्स के बारे में भी बताया था, मतलब हम क्या करते हैं, आपका चिपकू मूवमेंट भी आप मान सकते हो, that is based upon sacred, uh, groves, जिसमें हम क्या करते हैं, पूजते हैं कि हम उनकी पूजा करते हैं कि हाँ इनको हमने नहीं काटना, इनका हमने एक्सटिंक्शन नहीं करना, तो वो हमारे हो गए सेक्रेड ग्रूव्स। तो ये भी आपके इन सेतु में ही आ जाते हैं। तो बचा हमारा सीड बैंक, तो seed bank is your ex situ conservation. तो फर्स्ट का आंसर आपका क्या आता है, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, dash is not generally seen in biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot में आपको क्या नहीं मिलेगा? पहला बोलता है endemism, species richness, loss of biodiversity, lesser interspecific competition. अब मैंने आपको बताया था डेट Biodiversity हॉटस्पॉट में क्या होता है, लॉस ऑफ Biodiversity तो स्टार्ट हो ही जाता है, तो ये वाला ऑप्शन कैंसिल कर देता हूं क्योंकि उन्होंने नॉट बोला है। और उधर स्पीशीज की रिचनेस भी बड़ी ज्यादा होती है। आप सभी का अगर अभी आप पीडीएफ मेरी ये स्क्रॉल अप करोगे आपको अपने आप ऊपर सब कुछ मिल जाएगा। तो एंडेमिज्म भी उधर होता है, ठीक है, वो आपका इसलिए हॉटस्पॉट बन चुका है। हॉटस्पॉट तो आपको कोरोना काल में तो हॉटस्पॉट वर्ड तो बड़ी अच्छी तरह समझ आ ही गया होगा। तो ये तीनों चीजें आपको ज-, Biodiversity हॉटस्पॉट में जरूर मिलेंगी। अब बोलता है क्या नहीं मिलेगा, तो उधर आपको इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, उनके बीच में जो कंपटीशन होता है तो वो रेयर मिलेगा, कभी कभार मिल भी सकता है लेकिन जनरली नहीं मिलता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका डी वन। आगे बढ़ते हैं, third question, dash is defined as the ecological state of a species being unique to a specific geographical location. ये वर्ड तो मैंने बड़ी बार अपने लेक्चर में स्टार्ट, अ, यूज किया। बोलता है नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा ऐसा इकोलॉजिकल स्टेट है जो एक रेफर करता है unique to a specific geographical location. For example मैं कहूं कि एक स्पीशीज है वो जे एंड के में ही मिलेगी, तो वो जे एंड के में ही मिलेगी, तो वो हम क्या बोलते हैं, वो उसकी यूनिक फीचर है। तो यूनिक फीचर क्या होता है, that is your endemic species. Likewise I am endemic to J and K, मैं आपको जे एंड के में मिलूंगा, कभी कभी बाहर घूमने गए तो वो बात अलग है। Fourth question, how many biogeographical does India है। देखो इधर आपका पहले तो अगर क्वेश्चन ये आ जाता है, आपने ऑप्शंस को देख लेना है। मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा करेक्ट भी कर देता हूं। बायोग्राफिकल जोन्स, आप सभी को याद होगा हमने इंडिया को बांटा था सबसे पहले on the basis of realms, they are two realms. उसके बाद हमने बांटा था आपके बायोम्स में, बायोम्स के बाद हमने बांटा था बायोग्राफिकल जोन्स में, जोन्स के बाद हमने बांटा था that is your provinces. तो बता रहा है बायोजियोग्राफिकल जोन कितने हैं इंडिया में, तो आप सभी को मैंने बताया था that there are 10 biogeographical zone, तो ये आपका राइट आंसर आता है। अब आपके लिए एक और होमवर्क दे देता हूं, आपने अभी कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाँ, there are two realms in India, name them. इन दोनों का नाम लिखना है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखो, वीडियो को पॉज करो, सबसे पहले आपने कमेंट करना है ये चीज। What is the directional of flow of energy in an ecosystem? Ecosystem में हमने पढ़ा था कि फ्लो ऑफ एनर्जी होता है, 10% लॉ ऑफ एनर्जी पढ़ा था, आप सभी को याद होगा कि 10% एनर्जी ही आगे ट्रांसफर होती है, 90% यूज हो जाती है आपकी रेस्पिरेशन के टाइम यूज हो जाती है एंड, uh, आउटफ्लो हो जाता है उसका, ठीक है। तो जो, uh, डायरेक्शन है फ्लो ऑफ एनर्जी का, तो वो क्या रहता है? दैट इज योर यूनिडायरेक्शनल, मतलब एक अगर ऐसे आगे जा रही है तो आगे ही जाती है, ये जो, uh, एनर्जी का फ्लो है बैकवर्ड नहीं आएगा, ये अगर आगे जा रही है तो आगे ही जाएगी, एक ही डायरेक्शन में जाएगी। तो ये आपका आंसर क्या आ जाता है, that it is unidirectional. Next आगे बढ़ते हैं, the red data book is a documentation of rare and endangered species belonging to which of the following animal, plant, fungi. Select the correct option from the course given below. ठीक है, इस तरह के आपको आजकल क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तभी मैं ये वाले क्वेश्चन थोड़े ज्यादा फ्रेम करता हूं। कहता है रेड डाटा बुक में आपको किस तरह के स्पीशीज मिलेंगे, एनिमल मिलेंगे, प्लांट्स मिलेंगे, फंजाई मिलेंगे। तो red data book is that book which keeps the record of your extinct या आपके एंडेंजर्ड होने वाले स्पीशीज हैं जिनके ऊपर खतरा मंडरा रहा है, उन, अ, स्पीशीज के लिए एक बुक मेंटेन की जाती है by IUCN, that is your red data book. तो रेड डाटा बुक में मैं बता दूं एनिमल्स भी होते हैं, प्लांट्स भी होते हैं, फंजाई भी होते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन, थोड़ा सा ग्राफ टाइप आ गया, इमेज टाइप आ गया। The following bar chart shows the relative biomass of four different population of a particular food pyramid. ठीक है, population A, population B, population C, population D. Which among the population is most likely to be producer? ठीक है, कहता है ये आपको ग्राफ दिख रहा है, इसमें से आपको प्रोड्यूसर कौन लग रहा है, ठीक है, जिसमें सबसे ज्यादा बायोमास होगा वही आपका प्रोड्यूसर होगा। तो सबसे ज्यादा बायोमास किसमें है, बी में। मैंने आपको हर एक लेक्चर में गाइस बोलता हूं कि आप ना नॉलेज के साथ साथ अपने कंसेप्ट पे फोकस किया करो, कंसेप्ट पाओ मार्क्स लाओ, ये चीज आप याद रखोगे तो हर एक एग्जाम आप आसानी से क्रैक कर पाओगे। कभी क्रैमिंग नहीं करनी, क्रैमिंग आपके कुछ पोर्शंस के लिए, आपके कुछ फैक्चुअल पोर्शंस के लिए रेलिवेंट गिना जाता है, लेकिन मेन चीज क्या होता है, कंसेप्ट पे फोकस करो। मैंने हर एक टॉपिक में आपको कंसेप्ट दिए, अब जो मैंने पढ़ाया मैं नहीं कह सकता कि आपको एग्जाम में वो आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन मुझे ये पता है मैंने आपको उधर कंसेप्ट दे दिया है, आप उधर आंसरेबल होने के चांसेस जरूर होंगे, क्योंकि आपके पास नॉलेज है, आपके पास कंसेप्ट है, आपने कोई रट्टा नहीं मारा। ये चीज याद रखना।
Next question, consider the following water bodies. नीचे दिए lakes, river, wetland, vernal pools, which of the above is a type of lentic ecosystem. अब मैंने आपको बताया था ecosystem, वाटर ecosystem में, इक्वेटिक ecosystem में दो आपके आगे लेंटिक एंड लोटिक। लेंटिक आप सभी को मैं फिर से एक बार याद दिला दूं, वो पानी होता है जो रुका हुआ पानी होता है। Lotic is your running water, likewise river. Lotic में क्या रहता है? रिवर। तो रिवर ऑप्शन तो मैं इधर से काट ही देता हूं। रिवर, लेक का क्या कैसा पानी होता है सर? लेक का तो रुका हुआ पानी होता है, that is not running water. तो ये तो हमारा लेंटिक है। नेक्स्ट बात होती है वेटलैंड। वेटलैंड भी आपका रुका हुआ पानी होता है, तो ये भी टिक है। अगला आता है वर्नल पूल। पूल भी आपको पता है इज स्टॉप वाटर, आप कह सकते हैं रुका हुआ पानी होता है। तो one, third and fourth are the right option. तो कहीं ऑप्शन आपको मिल रहा है, यस सर। इधर हमारा एट्थ का आंसर आ जाता है C one, that is your one, third and fourth. Ninth question, which of the following, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान से समझना, इसमें आपको एक कुछ नई चीज बताने वाला हूं। Gases are recognized as principal green house gases with respect to Kyoto protocol. ठीक है, काइटो प्रोटोकॉल आप सभी को पता है ग्रीन हाउस गैस के लिए बना था, तो उसमें उन्होंने बताया कुछ आपके प्रिंसिपल ग्रीन हाउस गैसेस बताई। ठीक है, तो प्रिंसिपल ग्रीन हाउस गैसेस आपकी कौन कौन सी है, मैं आपको इधर नाम बता रहा हूं। ठीक है, ये चीज आपने याद रखनी है। जो काइटो प्रोटोकॉल है उन्होंने सिर्फ और सिर्फ सिक्स ऐसी आपकी ग्रीन हाउस गैसेस हैं जिसे उन्होंने मिस्टीरियस माना, जो खतरनाक मानी। That is your first one is your CO2, carbon dioxide, लिख लो जो नोट्स बनाते हैं। Second one is your methane, CH4 जिसे आप बोलते हो। Third third one is your nitrous oxide, nitrous oxide. Fourth one is your hydrofluorocarbon, hydrofluorocarbon. Fifth one is your perfo per fluorocarbon, per fluorocarbon. And the last one is your sulphur hexafluoride. ये आप नीचे लास्ट ऑप्शन भी पढ़ सकते हो। ठीक है, ये छह नाम है आपने याद रखने हैं। ये छह आपकी ऐसी गैसेज है जिसे काइटो प्रोटोकॉल ने प्रिंसिपल ग्रीन हाउस गैसेस माना है, तो आपने याद रखना है। तो इधर बोल रहे हैं काइटो प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग कौन कौन सी है। CO2, yes sir आपने अभी बताया CO2 है। सर आपने अभी मोनोक्साइड का नाम लिया तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। सर आपने ओजोन का भी नाम लिया तो इसको भी कैंसिल कर देता हूँ। सर आपने हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का नाम लिया, परफ्लोरोकार्बन का भी लिया और सल्फर हाइड्रो हेक्सोफ्लोराइड का भी नाम लिया। तो ये चार नाम आते हैं, one four five six, one four five six आपको ऑप्शन मिलते हैं बी ऑप्शन में। और इस तरह के क्वेश्चन आपको जरूर एग्जाम में मिलेंगे। ये आपकी नॉलेज देखी जाती है, आपके स्किल देखे जाते हैं, कैसे आप क्वेश्चन को एलिमिनेट करते हैं। अगर बाय चांस आपको ये छह नाम याद भी नहीं रहते, आप सभी को होता है ओजोन तो नहीं है, ठीक है, ओजोन इतनी हानिकारक नहीं है, तो ओजोन ऑप्शन तो आपको फर्स्ट में दिया हुआ ये कैंसिल हो गया, इसमें भी दिया हुआ ये भी कैंसिल हो गया, इसमें भी दिया हुआ ये भी कैंसिल हो गया, बचा कौन सा, बी ही बचा। तो B one is the right answer for the ninth question.
आगे बात करते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। टेंथ क्वेश्चन बोलता है which of the following component are considered as the biotic component. Biotic component मैंने आपको बताया था that are your living component. Water में क्या जान होती है? नो सर, वाटर में जान नहीं होती, तो ये वाटर तो आप कैंसिल कर दो। सर सॉइल में जान होती है? नहीं सर, सॉइल में भी जान नहीं होती, तो ये भी कैंसिल कर दो। बचे हमारे symbiotes and non green plants. देखो कंसेप्ट पे जाना है तो सिम्बाइट्स का पहले आपको मीनिंग पता होना चाहिए, तो आपको क्लियर हो जाएगा। Symbiotes refer to those organism that live in symbiotic relationship. आपको मैंने बताया था सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में जहां पे दो ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से मिलजुल कर रहते हैं, कहता है कि तू मुझे बेनिफिट दे, मैं तुझे बेनिफिट दूंगा, ठीक है। तो वैसे ही ये जो सिम्बाइट्स है वो ऑर्गेनिज्म है, तो ऑर्गेनिज्म है तो ऑब्वियसली बात है लिविंग होगा, तो ये आपका बायोटिक आया। Non green plants are also biotic, तो third and fourth are the right option. तो इसका आंसर क्या रहेगा? सी ऑप्शन। तो इसके ऑप्शन में क्या रहेगा? C one. होप सो आप सभी का स्कोर अभी सेवन प्लस चल रहा होगा, ज्यादा नहीं, seven plus. Eleventh question, which of the following statement are correct regarding detritus food chain. Detritus food chain आपको मैंने बताया था, दो तरह की आपको फूड चेन बताई थी। तो डेट्रस फूड चेन जो थी सर आपने बताया था that it start from a dead decaying animals. तो पहला ऑप्शन तो यही लिखा हुआ है, तो पहला को टिक कर दूं मैं? हाँ जी सर, पहले को आप टिक कर दो। तो सेकंड बोल रहा है dead organic matter is consumed by the micro organism and that by detritus feeding organism called detritivorous and decomposers. Yes sir, आपने डेफिनेशन में लिखा हुआ है, साफ तौर पे लिखा हुआ है, तो first and the second are the right option. तो इसका आंसर आ जाएगा बोथ वन एंड टू। तो इसका आंसर क्या आएगा? Both one and two are the right. Next question, which of the following can be threat to the biodiversity by the geographical area? Global warming, fragmentation of habitat, invasion of alien species, promotion of vegetarianism. तो मैं बता दूं ये चारों के चारों option is the threat, biodiversity के लिए थ्रेट है, उनके लिए हानिकारक है। तो ये चारों ऑप्शन टिक कर देंगे। तो इसके ये आपको किस में मिल रहे हैं? That is your D option. तो इसका आंसर क्या रहेगा? D option. Thirteenth question, in what which one among the following categories of protected area in India, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन आ गया, are local people not allowed to collect and use the biomass. तो मैंने आपको बताया था सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन, सबसे ज्यादा सिक्योर जगह कौन सी है, तो that is your national park. National park में कुछ भी अलाउ नहीं होता, तो आपको उधर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आपको नेशनल पार्क मिलता है। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा है गाइस, वीडियो को पॉज करके आप जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इससे हमें और मोटिवेशन मिलती है आप तक और से बेस्ट से बेस्ट लेक्चर आप तक पहुंचाया जाए। आप देख सकते हो कि मैंने कोई कमी बेशी नहीं छोड़ी आप तक बेस्ट से बेस्ट सोर्स पहुंचाने की, बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन पहुंचाने की और बेस्ट से बेस्ट टेक्निक में पहुंचाने की। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, देख लो आपको एक क्वेश्चन आया वो 2010 लिखा हुआ है। Biodiversity hotspots are located only in tropical region. India has two biodiversity hotspot, eastern Himalayan, Andaman and Nicobar island. तो पहला ऑप्शन कहता है कि जो आपका Biodiversity है सिर्फ और सिर्फ आपको ट्रॉपिकल रीजन में मिलेगा, तो ये ऑप्शन तो गलत है। क्या इंडिया के दो ही Biodiversity हॉटस्पॉट है? मैंने आपको बताया था ऊपर, मैं आपको ले चलता That India has four biodiversity hotspot. First one is Himalaya, Indo-Burma, Sundalands and the Western Ghats, Sri Lanka. तो ये आपके चार हैं, लेकिन वो कह रहा है कि दो है, तो वो ऑप्शन भी हम गलत। तो आप देख सकते हो दोनों स्टेटमेंट गलत हो गई हैं, तो इसका आंसर क्या रहेगा, neither one and two. Next question, with reference to eco sensitive zone which of the following statement is are correct. अगर मैं नीचे दो ऑप्शन पढ़ूं, उसमें इको सेंसिटिव जोन मैंने आपको बताया था, रिसेंट आपका ट्रेंड आया है, रिसेंट चीजें आई हैं, हमारी डल लेक को भी इको सेंसिटिव जोन में डाल दिया गया है। तो क्या कहता है, eco sensitive zones are the areas that are declared under the wild life protection act 1972। No sir, आपने उधर साफ तौर पे हाईलाइट किया था that eco sensitive zones come under the environmental protection act 1986। ठीक है, वो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर आता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर नहीं आता। The purpose of declaration of eco sensitive zone is to prohibit all kinds of human activity. तो मैंने आपको बताया था इको सेंसिटिव जोन में ऐसा कुछ नहीं है, उधर सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर एक्टिविटीज नहीं की जाती, उधर मतलब आपकी जैसी लैंड है वैसे ही रहने देते हैं। तो बस उधर थोड़ा सा एक तरह का आपका ट्रांसिशनल जोन रखा है ताकि उधर भी आपकी थोड़ी सी जो आपके पार्क्स हैं, आपके उधर जो नेशनल पार्क्स हैं, उन्हें और ज्यादा प्रोटेक्ट किया जाए। तो ये ऐसा कुछ नहीं है कि उधर सब कुछ प्रोहिबिट है, ऐसा कुछ नहीं है। उधर लोग रहते हैं तो रह भी सकते हैं, जहां जो उनकी जमीनें उधर रह सकते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन भी गलत होता है, सेकंड भी गलत होता है, तो इसका भी आंसर आपका नीदर फर्स्ट एंड सेकंड आ जाता है। 16 question, which of the following is correct. देखो सारे करेक्ट वाले ही डाले हैं क्योंकि आजकल आप क्वेश्चन पेपर अगर आप देते हो ना एग्जाम, आप देख सकते हो कि आपको उधर ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे। Vembanad is India's longest lake. Lake में हमने पढ़ा था, yes sir, Vembanad is the longest lake that is in your Kerala. तो मैंने आपको उस लेक्चर में बताया भी था कि वेम्बनाड को आपने कैसे याद रखना है, जैसे वो नाड़ा आप ऐसे याद रख सकते हो कि हाँ लंबा, तो that it is the longest lake. ठीक है, तो आगे बोलते हैं Vembanad wetland system was included in the list of wetlands international importance as defined by the Ramsar convention. ठीक है, रामसर कन्वेंशन में भी वेम्बनाड को डाला गया है। ठीक है, तो, uh, तो first and second both are correct. तो सिक्सटीन का आंसर क्या रहेगा, C one, both first and second, C. Seventeen question, Ramsar convention is related to. Ramsar convention किसके रिलेटेड है? तो मैं बता दूं रामसर कन्वेंशन हम सभी को, मैंने आपको लेक्चर में ही बता चुका हूं that it is related to wetland. तो सेवनटीन का भी आंसर क्या आएगा, सी वन। अब ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है आप सभी को, जैसे मैंने आपको TELEGRAM पे कल ही प्रोवाइड कर दिया था, जब मैं आपके क्वेश्चन फ्रेम कर रहा था तब मैंने एनालाइज किया कि आपको आजकल इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको रामसर साइट की लोकेशन पता होनी चाहिए, तो उधर आपको जो जो कुछ इंपॉर्टेंट लगती है उनकी आप कुछ लोकेशंस याद कर लो, थोड़ा सा आइडिया मिल जाता है। ठीक है, क्योंकि अगर आपको इधर से पांच इधर आपको दिए हुए हैं तो पांच में से कोई दो भी पता चल जाए तो आसानी से आप उधर ऑप्शन क्लिक कर सकते हो। तो आप सभी को इसके बारे में तो पता होगा जे एंड के का कौन सा आ जाता है। ठीक है, तो जे एंड के का इधर हॉकीसर वेटलैंड, आप सभी को ये पता होना चाहिए as a resident of J and K, तो Hokersar wetland is in J and K, तो थर्ड का सेकंड आ गया।
तो थर्ड का सेकंड किस किस में दिया है? सब बी एंड सी में दिया हुआ, ठीक है, इतना क्लियर है। फिर आपका आता है जो आपका सस्ता सस्तम कोटा, ठीक है, सस्तम कोटा, जो आपका सस्तम कोटा है, आपको ये पता होना चाहिए डैट इज इन केरला, तो ये आपका आंसर आता है बी वन, ठीक है। ये आपकी पांच है, ये पांचों के पांचों आप नाम याद कर लो, इन पांच, ये पांच तो बड़ी इंपॉर्टेंट है, तभी मैंने ये ऑप्शन इधर डाले हैं। तो फिफ्थ का आपका बी ऑप्शन है, ये आपका मैच कर सकते हो आप। ये थोड़ा आ, कह सकते हो हाई लेवल का भी क्वेश्चन है थोड़ा। Nineteen question, the measure of numerically dominated by one species of और similar numbers of individual in particular ecosystem is known as. जो सिमिलर नंबर ऑफ ecosystem थे, मैंने उसमें आपको बताया था एक बार आपको स्पीशीज इवननेस के बारे में बताया, स्पीशीज रिचनेस के बारे में भी बताया था। तो नाइनटीन्थ में वो बोलता है वो जिसमें आपका न्यूमेरिकली, जिसमें आपका समझ लो ये आपका आ गया ecosystem, ecosystem में आपके कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं, एक मैं नाम लेता हूँ A, mister A, mister A, mister A, mister A, mister A, और बी है, फिर बी है, जिसकी संख्या सबसे ज्यादा हो, उसने सबसे ज्यादा डोमिनेट किया हो, तो उसे हम बोलते हैं स्पीशीज इवननेस। तो इसका आंसर क्या आएगा, सी वन। आज का last question, twentieth question, dash diversity species diversity between ecosystem. मेरे हिसाब से इधर तक पढ़ूं तो आंसर पता चल गया आपको, नहीं? अगर नहीं पता चले तो आगे पढ़ लीजिए। This involves comparing the number of taxa that are unique to each of the ecosystem. अब हमने तीन पढ़े थे मेजरमेंट के टाइम पे, मेजरमेंट ऑफ बायो, आपके जो Biodiversity रहती है, that is alpha, beta and gamma, ठीक है। इधर मैं आपको दिखाता हूं ऊपर, ये आप देख सकते हो मेजरमेंट ऑफ Biodiversity में मैंने आपको पढ़ाया था। Alpha diversity refers to the diversity within a particular area. फिर ये बताया था बिटवीन ecosystem में, ठीक है, जब हम दोनों यूनिक आपकी जो ecosystem है उन्हें अलग अलग कंपेयर करते हैं, और गामा मैंने बताया था ओवरऑल होता है। तो वैसे ही है, नीचे आपको ऑप्शन नीचे लास्ट में ले चलते हैं, ठीक है। तो क्या है between the ecosystem, between the ecosystem sir is your beta, ठीक है, तो B is the right answer. Hope so आप सभी का स्कोर 15 अबव तो रहा होगा मिनिमम, ठीक है, तो 15 16 is a good score. अगर किसी का 18 19 है तो बहुत बढ़िया स्कोर है। तो यही है, देखो इस ये आपका जो 20 मिनट का लेक्चर हुआ है, इसमें मैंने बहुत कुछ आपको Biodiversity में हिसाब से रिवाइज भी हो गया होगा, अगर किसी ने किया भी नहीं होगा तो रिवाइज भी हो गया, एक्स्ट्रा नॉलेज भी मिली। मेरा यही मेन मोटो रहता है कि आपको बेस्ट से बेस्ट सोर्स आपको तैयार किया जाए, आपको रिफाइन किया जाए, आपको एक तरह का हीरे की तरह बाहर निकाला जाए। नॉलेज पे जाना है, ना कि आप कह सकते हो कि क्रैमिंग पे जाना है, ठीक है। तो ये थे कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आप सभी को जैसे बताया हमारा नेक्स्ट टॉपिक फ्रीडम स्ट्रगल रहने वाला है, तो मोस्ट प्रोबेबली मेरा चांस तो यही रहेगा कि कल तक आपको लेक्चर प्रोवाइड कर दिया जाए। अगर कल नहीं कर पाया due to some any issue, क्योंकि ये आपका जो टॉपिक है थोड़ा सा सेंसिटिव टॉपिक है, इसको ध्यान से बड़े ध्यानपूर्वक बनाना पड़ता है, समझाना पड़ता है, क्योंकि बड़े से लोग नाराज़ भी हो जाते हैं, वो इसी चीज़ में रहते हैं कि इस चीज़ में गलती ढूंढी जाए, क्योंकि उसमें जो आपका फ्रीडम स्ट्रगल है ना, आप सभी को पता है, उसमें कुछ लोगों का कुछ और मान्यता है, कुछ लोग कुछ और मानते हैं, ठीक है, कि हाँ इन्होंने ऐसा किया ऐसा किया।
जब मैं पढ़ाता हूँ एज ए न्यूट्रल पढ़ाता हूँ, मैं ये नहीं सोचता कि मैं इस कम्युनिटी को बिलोंग करता हूँ एंड सो ऑन। और जब आपने पढ़ना भी है तब भी आपने इसी आ, सोच से पढ़ना, मैं आपको ये भी कहूँगा। देखो ये चीज़ अगर आप कम्युनिटी सिस्टम बीच में लाने बैठ गए तो वो पढ़ाई का वो मज़ा भी नहीं है और आप डिवीजन वाले रूट पे जा रहे हैं इस चीज़ से, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा, तो कल मोस्ट प्रोबेबली आपको मैं नया टॉपिक भी स्टार्ट कर देंगे। तो जो भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो पुराने हैं उनको एक ही गुजारिश है कि आप शेयर कर दीजिए ताकि इसका सभी लुत्फ उठा सके, ये सभी को इसका फायदा हो सके और सभी इसके अपना आप अपने आप को रिफाइन कर सके। तो मिलते हैं जल्द गाइस नए लेक्चर के साथ। That is your freedom struggles.